यहाँ पर question कहता है, a number is decreased by 30%, then increased by 30%, then further increased by 30%, what is the net increase or decrease percentage in the number? तो और यह कह रहा है, correct to nearest integer, यह SSC, CHSL का पुशा हुआ सवाल है, इसमें देखिए सबसे पहले आपसे मैं एक बात कहूं, कि यह एक तो percentage का सवाल है, और यह successive increase, decrease का सवाल है, तो इसको करने के दो method है, एक तो formula method है, दूसरा simple जो general method होता है, basic method, तो पहले हम basic method से देखते हैं, फ फिर उसके बात formula method को देखेंगे, हमने मान लिया कि वो number 100 था, तो पहली बार में क्या है, 30% से decrease कर दिया गया है, उस number को, तो कोई number है 100, और उसको 30% से decrease किया गया है, तो वो number कितना हो जाएगा, तो वो 100 number itself, number multiplied by, कितना percent से हम यहाँ पे multiply करेंगे, तो इसको हम क्या करते हैं जितने से हम decrease किया, 100 minus 30% से decrease किया, 100 minus 30 upon 100, इससे multiply कर देंगे, तो यह क्या हो जाएगा, 100 से 100 cancel हो जाएगा, यह 70 आएगा, तो 30% decrease करने के बाद वो number 70 रह गया, अब कहता है, then increased by 30%, तो second time, 30% से increase किया गया है, तो वो number कितना हो गया था? first time 30% decrease करने के बाद, first time 30% decrease करने के बाद वो 70 हो गया था, तो 70 multiplied by, 30% से increase किया जा रहा है number को, यानि 130 upon 100, इससे तो multiply करेंगे, तब जाके वो net number निकलेगा, कितना हुआ, तो 130 upon 100 से multiply करेंगे, तो यह क्या आएगा, यह 1 0 से, यह 1 0 इधर का कटेगा, एक 0 यह कटेगा, 130 यह होगा, तो 13 बच जाएगा, यह 7, 7 into 13, 91, वो number 91 हो गया, अब फिर कह रहा है, कि third time जो है, वो क्या है? increased by 30%, अब तीसरी बार भी क्या किया जा रहा है, 30% से increase किया जा रहा है, तो second time वो number 91 हो गया, अब इसी number को तो हम 30% से increase करेंगे, यानि इसका मतलब हुआ, 91 multiplied by 130 upon 100, ठीक है, यह कितना हो जाएगा, 91, यह 130 को 100 से divide करेंगे, तो 1.3 आएगा, multiply करेंगे, तो 100 and 18.3 आएगा, तो originally number 100 था, उसके बाद यह number आगया, 118.3, 118.3, तो net increase कितना हुआ? 118.3 होगा, तो इसका percentage क्या होगा, तो चुकि यह 100 में हम देख रहे हैं, तो 18.3% होगा, या फिर percentage निकालना है, तो वो number divided by 100 multiplied by 100, या वो number जो increase हुआ है, वो divided by original number multiplied by 100, इससे क्या percentage आता है? यानि 18.3%, अब हम option देखेंगे, तो option में आ रहा है, 18% increase, 18% decrease, 19% increase, 19% decrease, 19% increase, और कहता है, correct to nearest integer, तो nearest integer यानि है, 18%, तो option कौन सा correct होगा? A option is correct, अब हम क्या करेंगे? formula method से करेंगे, formula method देखिए, अगर आपको याद है formula, तब तो ठीक है, वो फटा-फट लगाईए, answer निकालिए, तो यहाँ पर क्या होता है? कुछ चीजों का ध्यान रखना होता है, जैसे अगर A percent, शुरुवात में A percent increase किया, और B percent हमने क्या किया? decrease कर दिया, या A percent decrease किया, तो A percent अगर हम decrease करते हैं, तो A को यहाँ A का sign minus होगा, और B percent अगर हम decrease, increase करते हैं, तो plus हो जाएगा, और यहाँ पर A और B, दोनों में आप देखेंगे, तो A आपका minus है, B positive, A minus A आगे decrease किया गया है, और B percent increase किया गया है, तो यह क्या हो जाएगा? minus और plus यह minus हो जाएगा, तो ऐसे हम यह formula को दिमाग पे रखेंगे, जैसे अगर हमसे कहा जाए कि A percent increase किया गया, B percent decrease किया गया, तो क्या होगा net increase या decrease तो A minus B, चुकि A percent increase है, B percent decrease है, और यह A B upon 100 यह भी minus में हो जाएगा, minus हो जाएगा, अगर कहा जाता A percent increase, फिर उसके बाद B percent increase, तो A plus B, और यहाँ पे यह sign भी plus हो जाता, अगर A percent decrease, B percent decrease, तो A minus A होता, B minus B होता, और यह A B upon 100 कितना हो जाता, यह भी यह plus हो जाता, तो बस sign का आप ध्यान रखेंगे, फर्मूले में value put किजिए, लेकिन देखिए, यहाँ पे तीन बार, एक बार decrease है, एक बार increase है, फिर उसके बार increase है, तो इसमें क्या है कि हम पहले आगे दो बार का निकालेंगे, यानि पहली बार decrease है, यानि minus A, और दूसरी बार 30 percent से increase है, plus B, ऐसे करके हम निकाल लेंगे, तो यह कितना हैगा, minus 30, plus 30, और यह minus हो जाएगा, minus, यह A भी है, तो 30 into 30 upon 100, इसको हम solve करेंगे, यह cancel out हो जाएगे, और यह दोनों cancel होंगे, 0, 0, और 3, 3, 9, minus 9 percent, अब यह minus 9 percent क्या है, यह decrease शो कर रहा है, यह क्या है, decrease शो कर रहा है, यानि for decrease in, अब अगली बार फिर formula लगाएंगे, decrease in 9 percent, और third time क्या है, increase in 30 percent, तो यहाँ पर A minus 9 होगा, और B plus 30 होगा, तो minus 9 plus 30, minus 9 into 30 upon 100, अब यह percentage कितना आएगा, यह 30 में से नो गया 21, और यह क्या हो जाएगा, 9 तरिके 27, यह 2.7 हो जाएगा, 2.7, अब इस subtract करेंगे, तो 18.3 percent आएगा, हमारा answer क्या हो जाएगा, 18 percent, तो आप plus negative, positive negative sign का ध्यान रखेंगे, पहली बार निकाल लेंगे, successive से, इस formula से, फिर जो net increase और decrease आ रहा है, अगर increase positive आता है, तो positive और जो third वाला increase और decrease है, उसको ले करके, फिर formula में बिठा के, इसका हम answer निकालते हैं, यही इसका एक formula method होता है, उमिद है आपको यह formula method समझ में आ गया होगा, चलिए अब हम दूसरे question को देखते हैं, और question कहता है, what number is increased, sorry, a number is increased by 30%, then decreased by 25%, and then further increased by 25%, what is net increase, oblique decrease percentage in the number, तो तेखे, पहली बार क्या है कि 30% से increase किया जा रहा है, यारी a positive रखेंगे, b और 25% से decrease किया गया है, तो b negative रखेंगे, यारी a minus b minus ab upon 100, और इसको हम value put करें, तो क्या हो जाएगा यह, 30 minus 25 minus 30 into 25 upon 100, यह 5 हो जाएगा, यह क्या हो जाएगा, पचातर 750 होगा, 0 से 0 cancel out होगा, यह आपका आएगा, 20 minus 30 upon 4, minus 10 upon 4, यानि यह क्या show कर रहा है, decrease show कर रहा है, minus 2.5, अब यह minus 2.5 decrease, यह a हो गया, और अंतिम बार, थर्ड बार क्या है, 25% से increase किया जा रहा है, तो b फिर positive हो जाएगा, यानि, यानि a, यह 2.5 को, आप कैसे भी लिख ले, 5 by 2 लिख दे, minus 5 by 2, यह positive, b positive है, तो plus 25, और a और b में एक negative है, तो यह minus हो जाएगा, इसको हम solve करेंगे, तो आएगा 21.87, अब हम यहाँ पर देख लेंगे, कि increase or decrease, तो 21.87, 22 के आसपास है, और यहाँ पर positive है, यानि कि यह increase है, तो हम क्या करेंगे, 22% increase पर टिक करेंगे, तो हमारा option कौन सा correct होगा, यह option correct होगा, तो यह SSC का पुछा हुआ question है, और आप जानते हैं, SSC हमेशा conceptual सवाल पूछता है, आप देखें, तो लोग options में भी गलती करके आ सकते हैं, तो हर चीज का ध्यान रखना है, अच्छे से question करना है, percentage का यह question था, हमारे चैनल रागो मैच्स को सब्सक्राइब करें, थैंक्यू, धन्यवाद,